नमस्कार दोस्तों, हिंदी की शिक्षण विधियाँ चल रही थी, आज हम इसके पार्ट नंबर आठ पर बात करेंगे। इससे पहले वाले वीडियो मैंने आपको दो शिक्षण विधियाँ करवा दी थी। पहले आपकी अनुकरण विधि, दूसरी आपकी ध्वन्यात्मक विधि। अनुकरण विधि में अनुकरण तीन प्रकार का हमने पढ़ा था। रचना अनुकरण में मौलिकता का विकास नहीं होता है। इसके बाद माइकल सेमर ने ध्वन्यात्मक विधि के बारे में बताया था। आज के इस वीडियो में हम मुख्य रूप से दो विधियों पर बात करेंगे। अपनी भाषा शिक्षण की जो तीसरी विधि है वो है श्रुतिलेखन विधि और चौथी विधि है Vykarananuwadvidhi. ये जो Vykarananuwadvidhi है ये एग्जाम की दृष्टि से बेहद महत्वपूर्ण है। पिछले साल प्रश्न पूछा था कि भंडारकर विधि को अन्य किस नाम से जाना जाता है या भंडारकर विधि को किस विधि को कहते हैं, तो Vykarananuwadvidhi को ही कहते हैं। मान लीजिए आपका कल ही एग्जाम है, कल ही एग्जाम है, तो आप व्याकरण विधि के बारे में तीन चीज़ें तो आपको दिमाग में रखनी है। कौन कौन सी? एक तो ये कि इस विधि का प्रतिपादक कौन है, भंडारकर है, रामकृष्ण गोपाल, इसलिए इस विधि को भंडारकर विधि कहते हैं, पहली चीज़। दूसरी मान लीजिए, दूसरी ये चीज़ आपको याद रखनी कि ये द्वितीय भाषा शिक्षण की विधि है, द्वितीय, सेकंड लैंग्वेज, द्वितीय भाषा का अगर बच्चे को ज्ञान करवाना है व्याकरण के लिए है, ये व्याकरण शिक्षण विधि है, जिसे हम गद्य शिक्षण की बात करते हैं, पद्य शिक्षण की बात करते हैं। इसमें व्याकरण नाम से देखो व्याकरण विधि है, व्याकरण, व्याकरण का अनुवाद करवाना तो व्याकरण विधि है। तो द्वितीय भाषा बच्चे को सिखाई जाती है, द्वितीय भाषा की व्याकरण का बच्चे को ज्ञान करवाया जाता है। ये चीज़ आपके दिमाग में होनी चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे देखो अनुवाद लिखा है तो ये भी याद रखिएगा, द्वितीय भाषा आप सब लोगों को पता है, पहली भाषा अपनी मातृभाषा है जैसे हिंदी है। द्वितीय भाषा या तृतीय भाषा के रूप में हम संस्कृत, अंग्रेजी, फ्रेंच जो भी है अपनी भाषा की बात करते हैं। तो इन भाषा का अगर व्याकरण का ज्ञान करवाना है तो Vykarananuwadvidhi. तीसरी आपको याद रखनी है कि ये भाषा शिक्षण की प्राचीनतम विधि है। ये भाषा शिक्षण की क्या है, प्राचीनतम यानी पुरानी विधि है, पुरानी विधि है, इस, इसलिए इसको शास्त्रीय विधि के नाम से भी जाना जाता है। आपको याद रहे तो रख लेना। यहाँ पे अनुवाद लिखा है, इस अनुवाद से आपको दिमाग लगाना है कि बच्चे को व्याकरण का ज्ञान करवाना है। मान लीजिए बच्चे को अंग्रेजी की व्याकरण पढ़ानी है, तो पहले उस बच्चे के मान लीजिए व्याकरण की लाइन आपने बोल दी, उसके बाद आप क्या करेंगे, उस लाइन का आप अनुवाद करेंगे। किस भाषा में करेंगे, बच्चे की मातृभाषा में अनुवाद करके व्याकरण को सिखाया जाता है। तो याद रखिएगा जो है व्याकरण का ज्ञान पहले मातृभाषा में, मातृभाषा में, ये शब्द आपको याद रहना चाहिए, मातृभाषा में पहले ज्ञान करवाया जाता है, फिर मातृभाषा को हिंदी के रूप में बता दिया जाता है, फिर उसकी जो व्याकरण है जैसे अंग्रेजी का व्याकरण है उसको समझा दिया जाता है। समझ में आ गई चीज़? ये तीन चीज़ें तो याद रखनी ही रखनी है। चौथी चीज़ आपको व्याकरण विधि में एक चीज़ और है, इस विधि से, इस विधि से एक तो होता है आपका लेखन कौशल, लेखन कौशल का विकास होता है। जॉन बेसडो, ये शब्द याद रहे तो रख लेना, नहीं रहे तो कोई बात नहीं। जॉन बेसडो, उन्होंने यह कहा कि भाषा का विकास क्रम में पहले सुनना होता है, फिर बोलना होता है, स्पीकिंग और रीडिंग ये होती है। लेकिन इस विधि में तो क्या होता है, पहले राइटिंग यानी लिखने का विकास होता है। ये चीज़ें किसने कही थी? जॉन बेसडो ने कही थी। इस पर ही आधारित एक प्रश्न पूछा गया था, तो वो कथन भी मैं आपको करवाऊंगा। और एक आरपीएससी सेकंड ग्रेड में एक और 2010 में प्रश्न पूछा गया था इस विधि से, वो भी मैं आपको इस वीडियो के अंत में करवाऊंगा। तो ये मुख्य मुख्य रूप से आपको याद रहनी चाहिए। अब हम थोड़ी सी डिटेल में, थोड़ी सी लैंग्वेज के रूप में, अपने नोट्स के रूप में इसको लिख लेते हैं और समझ लेते हैं और ज़्यादा बेहतर, ठीक है। इससे पहले थोड़ा सा बता देता हूँ श्रुति लेखन विधि ये क्या है। ये आज दो गलत लिखा गया, तीन गलत लिखा गया, ये तो अपनी कौन सी विधि हो गई, तीसरी। ये अपनी कौन सी विधि होगी, ये चौथी विधि है। जो लगातार मेरे साथ जुड़े हैं उनको पता है। अब देखो श्रुति लेखन में, देखो श्रुति का मतलब क्या होता है, सुनना, लेखन का मतलब लिखना। श्रुति लेखन नाम से देखो सुनकर लिखना। अब बच्चे क्या करते हैं, सुनकर लिखते हैं, सुनकर लिखते हैं। इसका मतलब इसमें क्या होता है, सीधा सा बात है कि इसमें सुनने और लेखन कौशल में वृद्धि होती है। बच्चों की सुनने की और लिखने की प्रैक्टिस होती है। तो ये किस पे जोर देती है, सुनने और लेखन कौशल में क्या करती है, वृद्धि करती है। होता क्या है इस विधि में, इस विधि में टीचर क्या करता है, कोई भी पाठ है उस पाठ के पाठ में से 20 कठिन जो नए शब्द हैं उनको बोलता है, उनको बोलकर बच्चों से लिखवाता है कि आप लिखो। बच्चे सुनते हैं और सुनकर क्या करते हैं, लिखते हैं। फिर टीचर क्या करता है कि उन जो कॉपियां चेक करता है सबकी, फिर देखता है कि किसका गलत है और किसका सही है, और जिनकी गलती है उनको सुधारता है। तो कहने का मतलब है कि इसमें भाषा की शुद्धता का विकास होता है। श्रुति लेखन नाम से देखो, श्रुति लेखन, लेखन का विकास होना, भाषा की शुद्धता का विकास होता है। और होता क्या है, ये चीज़ याद रखिएगा, श्रवण कौशल और लेखन कौशल में वृद्धि होती है। ये दो चीज़ें आपको याद रहनी चाहिए। आइए अब समझते हैं थोड़ा सा डिटेल से, और आप नोट्स भी बना सकते हैं। तीसरी विधि है श्रुति लेखन विधि। भाषा शिक्षण में जब एक शिक्षक सभी बालकों को शुद्ध शब्द लेखन सिखाने का प्रयास करता है तो इसके लिए वह पाठ के किसी अंश या 20 कठिन शब्दों का चुनाव करता है तथा फिर उन शब्दों को शुद्ध रूप से उच्चारित करता है।
बालक सुनने के आधार पर शुद्ध शब्द लिखने का प्रयास करते हैं। उसके बाद शिक्षक स्वयं प्रत्येक बालक की जांच करता है और गलत पाए जाने वाले शब्दों को गोला बनाते हुए वह स्वयं शुद्ध रूप से लिखता है। फिर वह स्वयं उन्हें दस दस बार शुद्ध लिखने के लिए प्रेरित करता है। ऐसा करने से बालक में शुद्ध शब्द लेखन का विकास होता है। जो मैंने आपको बताया था सेम वही बात है, आपको याद रह जाएगी, मेरे ख्याल से ज़्यादा समझाने की भी आवश्यकता नहीं है। देखो इस विधि के गुण क्या हैं तो आपको पता लग गया, मनोवैज्ञानिक विधि है। क्या है? मनोवैज्ञानिक विधि है। दूसरा क्या है? बालकों में भाषा शुद्धता का विकास होता है। बालकों में भाषा शुद्धता का क्या होता है? विकास होता है। अब ये मनोवैज्ञानिक विधि क्यों है आपको पता लग गया। मैंने आपको कल भी बताया था कि मनोविज्ञान के पीछे एक कारण होता है, या तो उस विधि का कोई ना कोई प्रतिपादक है, या उस विधि में बच्चे क्या लेते हैं, रुचि लेते हैं। इन दोनों में से कोई एक बात लागू होती है, इसका मतलब वो क्या है, मनोवैज्ञानिक विधि है। अब बच्चे को, बच्चे में एक जिज्ञासा होती है कि यार अगली बार मैं सही लिखूंगा, मान लीजिए मेरा शब्द ये गलत हो गया, फिर वो सुनेगा, कोई नया शब्द देखेगा, उसको लिखेगा, तो एक रुचि रुचि उत्पन्न करता है, लेखन का विकास होता है, तो इसलिए ये रुचि करे, इसलिए ये क्या है, मनोवैज्ञानिक विधि है। बालकों में भाषा शुद्धता का विकास होता है, ये तो नाम से ही पता लग रहा है, श्रुति लेखन, भाषा शुद्धता का विकास करना, तो ये भाषा शिक्षण की भी विधि है। बालक में श्रवण कौशल और लेखन कौशल में वृद्धि होती है, ये इंपॉर्टेंट है, इसको एग्जामिनर ध्यान में रखते हुए कोई ना कोई प्रश्न में, ऑब्जेक्टिव प्रश्न में डाल सकता है कि कौन सी ऐसी विधि है जिसमें श्रवण कौशल का विकास नहीं होता है या श्रवण कौशल का विकास होता है। तो याद रखिएगा ये जो विधि है shrutilekhnvidhi, इसमें श्रवण कौशल और लेखन कौशल के विकास होता है, वृद्धि होती है बच्चों में। दोष क्या होता है, देखो समय अधिक लगता है, आप पहले सुनेंगे बीस बीस नए वर्ड, फिर उनको लिखेंगे, फिर प्रयास करेंगे, थोड़ा सा समय लगता है, कोई बड़ी बात तो नहीं है, लेकिन याद रख, ये याद रखने की बात नहीं है, नॉर्मल आप सब लोग जानते हैं और ऐसा प्रश्न भी नहीं बनने वाला। योग्य शिक्षकों का क्या पाया जाता है, अभाव पाया जाता है। कई शिक्षक ऐसे होते हैं, मान लीजिए बीस कठिन शब्द तो लिख दिए, लेकिन उन शब्दों को फिर प्रैक्टिस करवाते हैं तो वो खुद ही गलती कर देते हैं, तो योग्य शिक्षक ऐसा काम नहीं कर पाते। अब देखो योग्य शिक्षकों का अभाव होता है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, ये विधि आपको याद रखनी है, Vykarananuwadvidhi. ये क्या है, Vykarananuwadvidhi. आपके दिमाग में ये आ रहा होगा कि गद्य शिक्षण की सर कौन सी विधि है, पद्य शिक्षण की कौन सी विधि है और व्याकरण शिक्षण की कौन सी विधि है। देखिए आप कंफ्यूज मत होइए, लास्ट के वीडियो में आपको गद्य शिक्षण की विधियां अलग से लिखवा दूंगा, पद्य शिक्षण की अलग से विधियां लिखवा दूंगा और व्याकरण शिक्षण की मुख्य रूप से कौन कौन सी विधियां हैं वो मैं अलग से लिखवा दूंगा। अब यहाँ बताऊंगा तो लास्ट तक आप भूल जाओगे, फिर एग्जाम में भी याद नहीं रहेगा कि गद्य शिक्षण की कौन सी विधियाँ थी, पद्य शिक्षण की कौन सी विधियाँ थी, इसलिए नो टेंशन, मैं आपको लास्ट में लिखवा दूंगा, मेरे याद भी है। और अभी हम भाषा शिक्षण की बात कर रहे हैं, भाषा शिक्षण के लिए देखो Vykarananuwadvidhi जो होती है ये छोटे बच्चों के लिए वैसे उपयोगी नहीं है, बड़ी स्तर की क्लासें हैं, बड़े बच्चों के लिए उपयोगी है। सीधी सी बात है, व्याकरण का ज्ञान करवाते हैं तो थोड़ा ना कहीं ना कहीं छोटे बच्चे जो है उसमें रुचि कम लेते हैं, ये बात याद रखिएगा। इसको भंडारकर विधि भी कहते हैं और शास्त्रीय विधि कहते हैं। प्राचीनतम विधि है भाषा शिक्षण की, शास्त्रों के लिए ये काम करती थी, तो यहाँ पे शास्त्रीय विधि है। भंडारकर विधि भंडारकर रामकृष्ण गोपाल के नाम की। अब इस विधि में क्या है देखो, अन्य भाषा सिखाते हुए एक शिक्षक इस विधि का उपयोग करता है, जिसमें सबसे पहले वह भाषा की विषय वस्तु को बालक की मातृभाषा में अनुवादित करता है और अनुवाद करते समय उस भाषा के व्याकरण का ज्ञान करवाता है, उस भाषा के व्याकरण का ज्ञान करवाता है। तो इसमें ज़्यादा समझने वाली बात है नहीं, मैंने आपको समझा भी दिया है। मातृभाषा में उस शब्द का पहले ज्ञान करवाएगा, ठीक है, ये चीज़ याद रखिएगा। सबसे पहले भारतीय परिवेश में इस विधि का उपयोग दक्षिणी भारतीय शिक्षा शास्त्री श्री रामकृष्ण गोपाल भंडारकर ने संस्कृत भाषा को सिखाते हुए किया था, इसीलिए इनके नाम पर इस विधि का भंडारकर विधि कहते हैं। सबसे पहले उन्होंने संस्कृत की जो भाषा व्याकरण है उनको सिखाया था। फर्स्ट भाषा तो अपनी हिंदी है, मातृभाषा है, तो इसको नहीं संस्कृत की बात की थी। और नाम क्या है, श्री रामकृष्ण गोपाल भंडारकर। ये प्रश्न पूछा हुआ है कभी ना कभी, फिर रिपीट हो तो थोड़ा सा देख लीजिएगा। आगे बात करते हैं, देखो भारत देश में इस विधि के द्वारा फ्रेंच, जर्मन, फारसी, उर्दू, अंग्रेजी, लैटिन, संस्कृत भाषाओं को सिखाने के लिए उपयोग में किया जाता है। तो ये अपनी दूसरी तीसरी भाषाएँ तो आराम से इनका सिखाने के लिए विधि है। तो ये अपनी आज की दो विधियाँ थी, कौन कौन सी? पहली व्याकरण अनुवाद विधि, दूसरी क्या थी, एक आपकी श्रुतिलेखन विधि। अगले वाले वीडियो में हम बात करेंगे रसास्वादन विधि, जिसको उपसंहार विधि या गीत विधि भी कहा जाता है। ये भी एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब देख लेते हैं दो प्रश्न इस विधि से। गोपाल कृष्ण भंडारकर वाला भंडारकर विधि के नाम से जाना जाता है, ये तो प्रश्न आया हुआ है Reet में, याद रख लेना। दूसरा प्रश्न देखो, व्याकरण अनुवाद विधि है। पहला ऑप्शन है प्रथम भाषा का व्याकरण पहले पढ़ाया जाता है, तो प्रथम भाषा की तो बात ही नहीं करता है। प्रथम व द्वितीय दोनों भाषाओं के व्याकरण का समांतर पढ़ाया जाता है, देखो प्रथम की बात ही नहीं करेगा। तीसरा है देखो द्वितीय भाषा का व्याकरण पहले पढ़ाया जाता है, ये ठीक है, पर अगला देखेंगे दोनों भाषाओं के व्याकरण व्यतिरेकी दृष्टि से पढ़ाया जाता है, नहीं ये चीज़ गलत है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर था। एक ये प्रश्न पूछा है Reet आरपीएससी सेकंड ग्रेड 2011 में, देखो निम्न में से किस विद्वान में व्याकरण अनुवाद विधि के स्थान पर द्वितीय भाषा शिक्षण की किसी वैज्ञानिक पद्धति की आवश्यकता सर्वप्रथम प्रतिपादित की? तो इन्होंने ये जॉन बेस्टो, इसका नाम याद रखिएगा, अठारहवीं सदी में इन्होंने ये बात कही थी और मैंने इसका पहले शुरुआत में भी बताया था आपको, तो बी ऑप्शन इसका सही था।
तो ये आज की अपनी क्लास थी, आप यहाँ तक नोट्स बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और एग्ज़ाम के टाइम आपको दो तीन चीज़ें इन विधियों से पक्की पक्की याद रखनी है, सीधे प्रश्न आएगा, थोड़ा सा आप दिमाग लगाई के करिएगा, ठीक है। तो ये अपनी चार विधियाँ हो गई है। पहली आपकी अनुकरण विधि हो गई कंप्लीट, इसके बाद आपकी दूसरी विधि मैंने आपको कौन सी करवाई थी, तीसरी विधि श्रुति लेखन हो गई, और चौथी विधि आपकी Vykarananuwadvidhi हो गई। ये सारी चीज़ें मैंने आपको करवा दी हैं, तो थोड़ा सा आप याद रखिएगा, थोड़ा सा आप खुद भी मेहनत कीजिएगा। दूसरी विधि थी अपनी ध्वन्यात्मक विधि, माइकल सेमर वाली। कल मैं ऐसा करूँगा, एक काम और स्टार्ट कर रहे हैं, जैसे अपनी ये क्लास तो रेगुलर चल ही रही है, सी टेट में आए हुए, सी टेट में आए हुए जो प्रश्न हैं यूनिट चार से संबंधित है। अपन यूनिट चार की बात करें तो इसमें कोई इस टॉपिक से रिलेटेड कोई प्रश्न आया हुआ है तो भी मैं आपको दस दस या पंद्रह पंद्रह प्रश्न शाम को दस बजे, रात को दस बजे करवा दूंगा, ठीक है। तो धन्यवाद दोस्तों, बहुत बहुत शुक्रिया। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you so much, bye bye.